हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Manish और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब channel Shri Ram Agarbatti. ये सामने आप देख रहे हैं पूरी रॉ अगरबत्ती है जिसे हमने स्टोर करके रखा हुआ है। तो मैं आज इसमें दिखाऊंगा कि आप किस तरह से अपनी रॉ अगरबत्ती को क्वालिटी में तैयार करें। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये रॉ अगरबत्ती हमने सेकेंड लेयर स्टिक से तैयार की हुई है। सेकेंड लेयर स्टिक आपको मार्केट में आसानी से कम रेट में मिल जाएगा। फर्स्ट लेयर हम लोग ज़्यादातर यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि उसमें थोड़ा काउंटिंग बहुत कम आता है और थोड़ा सा रेट भी उसका ज़्यादा रहता है, तो फर्स्ट लेयर बजट में नहीं बैठ पाता, तो इसलिए हम सेकंड लेयर ही यूज़ कर रहे हैं। इसमें पीछे आप देख रहे हैं, इसमें येलो कलर से इसे कलर किया गया है और इसे हम रबड़ से बंडलिंग किया हुआ है। सेकंड लेयर में आपको बनाने का सबसे अच्छा फ़ायदा है कि इसमें बत्ती थोड़ी सी ज़्यादा काउंटिंग में आती है, क्योंकि ये सेकंड लेयर स्टिक क्या है, हल हल्का होता है, बहुत ज़्यादा हल्का आता है। आप देख ही रहे होंगे कि कितना बढ़िया स्लिम अगरबत्तियां बनी बनी हुई है। किसी प्रकार का कोई इसमें काट छाँट तो नहीं है। अगर आप रॉ अगरबत्ती का आपका बिज़नेस है तो आप क्वालिटी में ज़रूर ध्यान दीजिए, क्योंकि रॉ अगरबत्ती में आप क्वालिटी अगर नहीं देंगे तो आपका मार्केट में मार्केट में आपकी अगरबत्ती की डिमांड ही नहीं रहेगी। और ये हमारा खुद का भी प्रीमिक्स है। अगले आने वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अच्छी क्वालिटी में प्रीमिक्स कैसे तैयार करें। और लगभग लगभग इसमें वैसे तो काउंटिंग साढ़े नौ सौ तक होनी ही चाहिए, लेकिन ये हमारा प्रीमिक्स भी हल्का है इसमें, और सेकंड लेयर स्टिक तो आप जानते ही होंगे कि थोड़ा सा हल्का ही आता है, तो उसमें काउंटिंग भी थोड़ा सा ज़्यादा आता है। तो ये लगभग लगभग इसकी काउंटिंग एक हज़ार के प्लस में है लगभग। आपको मैं एक स्टिक आपको पास ला के थोड़ा सा दिखाता हूँ।
वो दिख रहा होगा वीडियो में, थोड़ा सा दूर में दिखेगा। कितनी पतली अगरबत्ती है। और इसे हमने ड्रायर फैन से सुखाया हुआ है। तो आप अगर चाहते हैं कि ड्रायर फैन का वीडियो भी बनाएं तो ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं आने वाले टाइम में उसका वीडियो ज़रूर अपलोड करूंगा। हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो तो इसे आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और जितने भी अगरबत्ती बिज़नेस से जुड़े हुए हैं उनको ज़रूर शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।